और यह बहुत ईजी तरीके से बन कर भी तैयार होती है तो आईए अब हम शुरू करते हैं सिबसे पहले मैं अपने कड़ाए अपने गैस पे रख लिए है आप देख सकते हूं तो देखें चारद असे से पानी सोक चुका है अब इसमें डालेंगी वन स्पून घी तो देखें कि मैंने एक चमच्च घी डाल दिया है अब मीसी होने देते हैं थोड़े देर के लिए मैं तो देखें हमारा घी मैल्ट हो चुका है अब अब डालेंगी एक ग्लास दूद तुद इसमें आपको एक कप बहुत रहता है तो आप इसमें दूद इतना है डालीं तो देखें मै अब इसमें डालेंगे अपना मिल्क पोडर यह कटोरी मैंने मिल्क पोडर लिया हुआ है वह मैं इसमें डाल देती हूँ और इसे अच्छे से अब में जो इसमें चोटे-मोटे बुट्लिया थी उसे अब इस तरह हम ला लेंगे तो देखें यह जल्दी ही इसमें अब बाला चुका है क्योंकि हमारा दूद गर्म हो चुका था अब मैं इसे इसी तरह हिलाते रहेंगे और इसकी बहुत इंटेस्टी और बगत ही बढ़िया मिठाई बना कर तयार करेंगे आधि मेरे पास स्कोवा राही उर्खा तही मैं इस में डाल लिया है तो दिरे में इसे इसटरह रहें होंगी सबी चीजेश में एच्छे से मैल्ट हो जाएंगे और मिक्स हो जाएंगे तो देखे अब मैं इसी तरह हिलाती रहोंगे क्योंकि आपको इसी लने से बिल्कुल नहीं तो ये नीचे की तरफ बहुत जल्दी चिपक जाता है तो इस बात का आप खास ध्यान रखें कि आपको इसी तरह घुमाते रहना है तो देखे आप देख सकते हैं धीरे दिए हमारा पेश्ट के मिठाई में एक कनवर्ट को रहा है तो फ्रेंट्स थोड़ा सा इसका कलर चेंज करने के लिए मैं इसमें डावती हूं कलर फूड तो देखे वन पेज़ बैने कलर फूड ले लिया है इससे हमारे मिठाईव का यलो हो जाएगा और यह खाने में बहुत ही स् wadis ओ अच्छी लगेंगी इससे आपकी मिठाईगा, ना तो टेस्ट रिब बदलेगा और ना ही इसमें आपका टेस्ट खराब होगा बस इसमें थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है, जिसें कि यह खाने में आच्छी लगती है, तो देखेंगे आप देख सकते हैं, हला का इसका यलो कलर हो चुका है ना तो भी वाइट है ना इसका और जैसा कलर है सिर्फ हल्की सी यलो कलर की हींगी आप इसी तरह इसी घुमा घुमा कर हम तयार कर लेती हैं तो देखे फ्रेंज मैं इसी तरह हिलाती रहूंगे आप देख सकते हैं इसका कितना बढ़िया कलर आया हुआ है और यह मिठाई जैस इसके मिठाया बना सकों फोड़ देना है क्योंकि थंडा होने के बास थोड़ा सा टाइट भी हो जाता है तो अब मैं इसे एक साइड में रख देते हूं तो देखे फ्रेंज आप देख सकते हैं मैंने इस पेस्ट को एक प्लेट में निकाल लिया था और फंडा होने के कि इसे थोड़ा से इसके अंदर डालूँगी और उपर से दवा दो देखें मैं इसे के यह मिठाय बना कर दिखा रही हूं आपको मैं इसे प्लेट में निकाल लेतीओं अब एक करके मैं सभी इस तरह तयार कर लोंगी तो आपको इस प्रकार इसे प्लेट में बनाने जा र आप इतनी बॉल्स लेंगी मैंने दो बा दिया है आपको एक एकर के इसी प्रकारी ने बना कर लेना है तो देखे फ्रेंट्स इसी तरह मैं एक एकर के सभी को बना कर तयार कर लूँगी तो देखे फ्रेंट्स आप देख सके हैं हमारी मिठाईयां सभी बन कर तया तुछ की है तो मैं इसकी लिए पर कुछ भी लगा सकते हैं तो मैं इसकी लिए इसके ऊपर कुछ भी लगा रही हैं तो अगली एक ने रेश्पिर साथ स्विछ से आप से मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्का